आज की वीडियो में हम बात करेंगे diploma in early childhood care and education DECE इस कोर्स को कहा जाता है, यानी कि छः साल से कम उम्र के जो बच्चों के लिए जो नर्सरी स्कूल होते हैं, प्री स्कूल होते हैं या कुछ इसमें उनको प्ले स्कूल भी कहा जाता है, तो वहाँ पर छोटे बच्चों के साथ काम करना, उनको एक्टिविटीज़ सिखाना, gaming activities, playing activities, interaction करवाना, तो ये सब काम इसके अंदर आता है। तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, अंत तक देखें। वीडियो की शुरुआत से पहले आप इस इंपॉर्टेंट अपडेट को भी जरूर देखें। Unacademy का स्पेशल अनलॉक ट्वेंटी ऑफर जो है वो ट्वेंटी परसेंट ऑफ देने वाला Unacademy के प्लस सब्सक्रिप्शन पर, तो वो आपका 19 फरवरी 2022 तक यानी कि सैटरडे तक, शनिवार तक बढ़ गया है। काफ़ी अच्छी बात है। तो आपको क्या करना है, PC2021 code का इस्तेमाल कीजिए। PC2021 code जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स खोलते ही दिख जाएगा, तो PC2021 code का इस्तेमाल कीजिए और Unacademy का कोई भी सब्सक्रिप्शन लीजिए, चाहे वो प्लस सब्सक्रिप्शन हो, आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन हो, तो आप वो लीजिए और आपको सीधा 20% डिस्काउंट मिल जाएगा। ये ऑफर लेकिन सिर्फ 19 फरवरी 2022 तक ही वैलिड है, यानी कि 19 फरवरी 2022 तक अगर आप PC2021 code का इस्तेमाल करके अगर आप Unacademy का प्लस या आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेते हैं, चाहे वो एसएससी के हो, रेलवेज का हो, बैंक का हो, या फिर आपका यूपीएससी सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन का हो, किसी भी तरीके का हो, तो Unacademy का सभी सब्सक्रिप्शन जितने भी हैं उनमें 20% ऑफ दिया जा रहा है इस अनलॉक 20 के जरिए। आपको सिर्फ इतना सा करना है कि PC2021 code का इस्तेमाल करना है। PC2021 code यहाँ पर लिखा भी हुआ है मैंने, PC2021 code का इस्तेमाल कीजिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स आप खोलेंगे तो वहाँ पर सीधा आपको लिंक मिल जाएगा PC2021 code का, उसके जरिए आपको प्लस सब्सक्रिप्शन ले लेना है Unacademy का, चाहे वो किसी भी क्षेत्र का हो, एसएससी हो, बैंक हो या यूपीएससी सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन, किसी का भी प्लस या आइकॉनिक आप सब्सक्रिप्शन लीजिए और आपको 20% ऑफ जो है वो मिलेगा। तो इस मौके को आप बिल्कुल भी मत गवाइए, क्योंकि 19 फरवरी 2022 तक इसको एक्सटेंड कर दिया गया है। तो आप इस कोर्स को देख सकते हैं, diploma in early childhood care and education DECE। The diploma in early childhood care and education is a program for continuous knowledge and skills upgradation for those working in the sector of early childhood care and education. यानी कि जितने भी अर्ली चाइल्डहुड केयर, जैसा कि मैंने आपको बताया कि शुरुआत में जब जब बच्चे का जन्म होता है से लेकर छः साल के बीच में जो पीरियड होता है उसे अर्ली चाइल्डहुड केयर कहा जाता है, जहाँ पर बच्चा प्ले स्कूल में रह सकता है, नर्सरी स्कूल में रह सकता है, प्री स्कूल जिसको कहा जाता है, या फिर ग्रैनी जिनको कहा जाता है, नैनी जिनको कहा जाता है। तो उसमें जो है लगातार आपकी नॉलेज को बढ़ाया जाएगा कि किस तरीके से आपको वहाँ काम करना होता है, किस तरीके से एक्टिविटीज़ जो होती हैं चिल्ड्रन की वो ऑब्जर्व करनी होती है और उनको उस तरीके से उनके साथ इंटरेक्शन करना ताकि वो उनका भी मानसिक और शारीरिक विकास हो पाए।
It is unique holistic package that equips the learner to foster the holistic development of young children. यानी कि जो छोटे बच्चे हैं, जन्म से लेकर छः साल तक के बच्चे, उनका विकास डेवलपमेंट हो पाए and will be of interest to those who are working with children. और जितने भी इस तरीके के लोग हैं जो कि इनके साथ काम कर रहे हैं, इन छोटे बच्चों के साथ काम कर रहे हैं, such as creches, pre school, pre primary classes और nursery school, those managing such early childhood care and education, जो भी इन तरीके के अर्ली चाइल्डहुड केयर और एजुकेशन सेंटर्स को मैनेज कर रहे हैं पेरेंट्स, और जो जानना चाहते हैं यंग चिल्ड्रन को किस तरीके से डेवलप करना चाहिए, तो उनके लिए ये काफ़ी अच्छा कोर्स हो सकता है। ELIGIBILITY की बात करें तो टेन प्लस टू यानी कि बारहवीं पास इसमें आपके लिए होना चाहिए। सिर्फ बारहवीं पास अगर आप हैं तो इस कोर्स को आप कर सकते हैं। ड्यूरेशन सिर्फ एक साल का, यानी कि एक साल के अंदर ये कोर्स आपका पूरा हो जाएगा। मैक्सिमम आप इसमें तीन साल ले सकते हैं। जुलाई और जनवरी दोनों साइकिल में इसमें एडमिशन लिया जाएगा, यानी कि जुलाई में भी आप एडमिशन ले सकते हैं, जुलाई सेशन में भी, और अभी जनवरी सेशन के एडमिशन ओपन है तब भी आप एडमिशन ले सकते हैं। FEES की बात करें तो सिर्फ तीन हज़ार रुपये FEES है, यानी कि आपको पूरा कोर्स करने के लिए तीन हज़ार रुपये देने पड़ेंगे। जो एग्ज़ाम फॉर्म जब आप भरते हैं तो उसमें टू हंड्रेड रुपीज़ पर सब्जेक्ट जो होता है वो अलग से होता है। ये इस समय जो FEES है तीन हज़ार रुपये, वो जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी टू सेशन के लिए हो सकता है कि आगे आने वाले समय में एक सेशन बाद दो सेशन के बाद FEES थोड़ी सी इंक्रीज हो जाए। मीडियम की बात करें तो इंग्लिश, हिंदी और तमिल में ये कोर्स जो है आपको करवाया जा रहा है। प्रोग्राम की बात करें तो D E C E one two three four आपको ये चार कोर्स करने पड़ते हैं, जिसमें पहला है organising child care services. Organising child care services पहला कोर्स है। फिर चाइल्ड हेल्थ एंड न्यूट्रिशन, किस तरीके के उनकी बच्चों का स्वास्थ्य रहता है और उनको क्या पोषक देने चाहिए, पोषण देना चाहिए। Services and programs for children, किस तरीके के प्रोग्राम, किस तरीके की एक्टिविटी बच्चों को करवानी चाहिए, किस तरीके की प्लेइंग एक्टिविटी बच्चों को करवाई जाए जिससे कि उनको उनका विकास हो सके, इसके बारे में बताया जाएगा। और उसका प्रोजेक्ट वर्क भी है, जहाँ पर आपको ये जो चाइल्ड केयर होते हैं इस तरीके के छः साल से कम उम्र के बच्चों के, वहाँ पर आपको जाना होगा और कुछ समय काम करना होगा और एक प्रोजेक्ट वर्क करना होगा। ठीक, तो प्रोजेक्ट वर्क भी इसके अंदर है। तो अगर आप इस तरीके के काम में इंटरेस्टेड हैं और इस तरीके की सेक्टर में ही जॉब पाना चाहते हैं, जिसको प्री स्कूल प्लेइंग स्कूल कहा जाता है या इस तरीके के अर्ली चाइल्डहुड केयर भी कहा जाता है कई कई देशों में, तो वहाँ पर अगर आप काम करना चाहते हैं तो आपके लिए काफ़ी अच्छा हो सकता है। इसमें आपको डिप्लोमा दिया जा रहा है और IGNOU एक सरकारी संस्था है, सरकारी इंस्टीट्यूशन है, तो इसका डिप्लोमा की निश्चित तौर पर हर जगह वैल्यू होती है, तो आप इसको कर सकते हैं। तीन हज़ार रुपये का कोर्स है और आप इसमें इक्कीस जनवरी, इक्कीस फरवरी दो हज़ार बाईस लास्ट डेट है इस समय, उससे पहले आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर जरूर कीजिए।